बलम बलवंत चाहम कामराग विवर्जितम धर्माविरुद्धो भूतेषु कामो अस्मि भरत ऋषभ। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवत गीता के सातवें अध्याय का ग्यारहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, बलम बलवंता चाहम, अर्थात बल हूँ बलवानों का और मैं काम राग विवर्जितम, अर्थात काम राग से मुक्त। धर्माविरुद्धो भूतेषु, अर्थात धर्म के साथ होने वाले प्राणियों में कामो अस्मि भरत ऋषभ, अर्थात काम मैं हूँ हे भरत ऋषभ, अर्थात हे अर्जुन। तो पिछले श्लोक में श्री कृष्ण ने समझाया कि कैसे वह धर्म के साथ में होते हैं। तो उसी विचार को यहाँ पे आगे बढ़ाते हुए और कुछ और उदाहरण देते हुए वह अर्जुन से कहते हैं कि जो बलवान व्यक्ति होते हैं उनका बल मैं हूँ। तो इस प्रकार से वह जो है वह बलवान व्यक्ति का बीज है, क्योंकि जो बलवान व्यक्ति है वह अपने बल के द्वारा ही बलवान होता है। किंतु यहाँ पे वो ये भी जोड़ते हैं कि ऐसे बलवान व्यक्ति का बल हूँ जो कि काम राग से मुक्त होता है, अर्थात जो अपने बल का उपयोग केवल काम और राग से मुक्त होकर करता है, अपने स्वयं की कामनाएं अपने राग से मुक्त होकर जो करता है, उसके उस बलवान व्यक्ति का बल मैं हूँ। और आगे फिर वो कहते हैं कि जो धर्म के साथ रहने वाले व्यक्ति होते हैं या धर्म के साथ आचरण करने वाले जो भी प्राणी होते हैं, उन सब के भीतर जो काम है, और काम का यहाँ पे अर्थ है कामना, जो कामना है वह मैं हूँ। तो ये जो यहाँ पे इनका वक्तव्य है कि धर्म के साथ कार्य करने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनके भीतर की कामना मैं हूँ, या वो जो बलवान व्यक्ति हैं जो कि राग और द्वेष से मुक्त रह कर के अपने बल का उपयोग करते हैं वह मैं हूँ। तो यहाँ से हमें ये स्पष्ट और हो जाता है कि किस प्रकार से श्री कृष्ण धर्म के साथ में है या धर्म ही वास्तव में श्री कृष्ण है। क्योंकि देखिए यहाँ पे उन्होंने बोला कि जो धर्म के साथ में काम करने वाले व्यक्ति होते हैं उनके भीतर कामना मैं हूँ, या उनके भीतर जो इच्छा है वह मैं हूँ। तो यहाँ पे हमें समझना चाहिए कि जैसे बोला जाता है कि कामना जो होती है वह अच्छी नहीं होती, हर रूप में जो है हर प्रकार की कामना जो होती है वह अच्छी नहीं होती। तो उसके विरुद्ध यहाँ पर श्री कृष्ण बोल रहे हैं कि एक कामना ऐसी होती है जो कि अच्छी होती है, और वो कौन सी कामना होती है? वो कामना वो होती है जो कि धर्म के साथ में होती है। जो व्यक्ति धर्म के साथ में कार्य कर रहा होता है उसके भीतर जो कामना है वह मैं हूँ।
तो यहाँ पर, यहाँ पे श्री कृष्ण स्पष्ट कर रहे हैं कि एक कामना ऐसी है जो कि वास्तव में बुरी नहीं होती और वह कामना वो होती है जो कि धर्म के साथ में कार्य करने की भावना होती है। तो जैसे उसका हम उदाहरण ले सकते हैं कि मान लीजिए कि आप अपनी मोटरसाइकिल या बाइक जो है उसको बेचना चाहते हैं, उसका विक्रय आप करना चाहते हैं और उसको विक्रय करने के लिए आप जब जाते हैं तो एक व्यक्ति आपके पास में आता है जो कि कहता है कि मैं आपकी ये जो बाइक है इसका क्रय करूंगा और इसके लिए मैं आपको बीस हज़ार रुपये दूंगा। अब आपको लगता है कि ये जो व्यक्ति बीस हज़ार रुपये देने के बोल रहा है ये एक अच्छी अच्छी मुझे डील यहाँ पे मिल रही है और आप बोलते हैं कि ठीक है मैं अपनी ये जो बाइक है ये आपको बेच रहा हूँ बीस हज़ार रुपये में। अब होता क्या है कि जब वो व्यक्ति बीस हज़ार रुपये लेने जाता है तभी कोई एक और व्यक्ति आपके पास में आता है और वो देख के बोलता है कि अरे आपकी ये जो बाइक है ये मुझे बड़ी ही अच्छी लगी, मैं इसके लिए आपको पचास हज़ार रुपये देने के लिए तैयार हूँ, यहाँ तक कि एक लाख रुपये भी मैं आपको दे दूंगा, पर ये बाइक आप मुझे विक्रय कर दीजिए। तो अब इस स्थिति में यदि आप जो दूसरा व्यक्ति है जिसने कि बीस हज़ार रुपये का आपको ऑफ़र किया, उसको उसके आने से पहले आप इस व्यक्ति को ये बाइक यदि दे देते हैं पचास हज़ार रुपये में या एक लाख रुपये में जो भी, तो उस स्थिति में आप वास्तव में धर्म के विरुद्ध चले गए। क्यों चले गए? क्योंकि जैसा कि बोला जाता है कि प्राण जाए पर वचन न जाए, तो आपने अपने वचन का उल्लंघन कर लिया। आपने वचन तो उस व्यक्ति को दे दिया था कि बीस हज़ार रुपये में मैं दे दूंगा, किंतु आपने यहाँ पर इस व्यक्ति को पचास हज़ार रुपये में ये बाइक दे दी, तो उस स्थिति में आप धर्म के विरुद्ध चले गए। तो ऐसा यदि आपने किया तो आपने वास्तव में अपने जो आपका अहंकार है उसके लिए कार्य किया और श्री कृष्ण के विरुद्ध कार्य किया। किंतु वहीं पे यदि आप उस पचास हज़ार रुपये देने वाले व्यक्ति को बोलते हैं कि नहीं मैं आपको ये बाइक जो है ये विक्रय नहीं करूंगा क्योंकि मैं पहले से ही वचन किसी और व्यक्ति को दे चुका हूँ, तो उस स्थिति में जो है आपने जो अपना कार्य किया वो धर्म के अनुरूप किया। और यहाँ पर ये जो कार्य है ये श्री कृष्ण के द्वारा किया गया कार्य है, क्योंकि आपने धर्म के अनुरूप ये कार्य किया। तो जो आपके भीतर ये कामना थी कि मैं अपने जो वचन है उस पर अडिग रहूँगा और मैं अपने वचन के साथ में कार्य करूँगा, तो ये जो आपने कार्य किया ये भी वास्तव में एक कामना के साथ ही किया ना। ये जो आपकी कामना थी ये कामना थी धर्म के साथ जुड़े रहने की कामना। तो इस कामना के साथ में जब आपने जो कार्य कर रहे हैं वह कार्य वास्तव में श्री कृष्ण कर रहे हैं। तो ये जो धर्म के साथ में रहने वाली कामना होती है ये कामना श्री कृष्ण है। तो इस बात को हमें समझना चाहिए कि बहुत बार ये कहा जाता है कि हर प्रकार की कामना जो है वह दुखदाई होती है, हर प्रकार की कामना जो होती है दुखदाई होती है, हमें कोई कामना ही नहीं करनी चाहिए, कोई भी कामना नहीं करनी चाहिए। ये विचार वास्तव में उचित विचार नहीं है। एक कामना ऐसी होती है जो कि वास्तव में हमें सुख लेकर आती है और वह कामना जो है वह धर्म के साथ रहने की कामना है। तो यही बात यहाँ पे श्री कृष्ण कह रहे हैं कि जो बलवान व्यक्ति है उसका बल मैं हूँ जब वह व्यक्ति राग और द्वेष से मुक्त होकर काम कर रहा है।
अर्थात जब व्यक्ति अपने अहंकार को समाप्त करके राग और द्वेष से वैसे मुक्त हो जाता है और अपने अहंकार को समाप्त कर लेता है और तब वह धर्म के साथ रहकर जब कार्य करता है तो वह मैं हूँ। क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है ना कि व्यक्ति राग और द्वेष से मुक्त होके एकदम नीरस ही हो जाए, ऐसा हो जाए कि कुछ करे ही ना, तो जब कुछ करे ही ना वह स्थिति भी बुरी होती है। तो वैसी स्थिति में नहीं जाना है, धर्म के साथ में रह करके कार्य करना है। धर्म के साथ में रह करके कार्य करने की जो कामना होती है वह श्री कृष्ण है, और राग द्वेष के साथ मुक्त होकर भी करनी है। किंतु ऐसा नहीं कि सारी कामनाएं बुरी हैं, एक कामना जो है वह अच्छी भी होती है और वह होती है धर्म के साथ रह करके कार्य करना। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए, वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।